प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है कार्यक्रम आजकल। विषय, नागरिकता संशोधन कानून को लेकर फैली भ्रांतियाँ और उसकी वास्तविकता। आलेख और वाचन स्वर राशिद अहमद खान।
नागरिकता संशोधन कानून को लेकर आम लोगों में काफी भ्रम है। हम ये पूरी तरह से स्पष्ट करना चाहते हैं कि नागरिकता संशोधन कानून किसी भी भारतीय नागरिक को किसी भी तरह से प्रभावित नहीं करता है। भारतीय नागरिकों को संविधान से जो मूलभूत अधिकार हासिल हैं, उन्हें यह या अन्य कोई कानून ना तो छीन रहा है, ना ही वापस ले सकता है। नागरिकता संशोधन कानून को लेकर एक भ्रम यह भी है कि यह देश के मूल नागरिकों और खासकर मुस्लिम समुदाय के हितों पर फर्क डालेगा, जबकि वास्तविकता यह है कि इस कानून से देश के मूल नागरिकों के हितों पर कोई आँच नहीं आएगी, बल्कि इसका मकसद पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से 31 दिसंबर 2014 तक धार्मिक उत्पीड़न के चलते आने वाले हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई और पारसी समुदाय के शरणार्थियों को नागरिकता देना है। इस कानून से सिर्फ पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाइयों को लाभ होगा। यदि उनके पास पासपोर्ट, वीजा जैसे दस्तावेजों का अभाव है और वहाँ उनका धार्मिक उत्पीड़न हुआ हो तो वह भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं। इससे ऐसे लोगों को जटिल प्रक्रिया से मुक्ति मिलेगी और जल्द भारत की नागरिकता मिल पाएगी। अन्य देशों के नागरिकों के लिए पहले की ही तरह नागरिकता के लिए सामान्य नियम लागू होंगे। नागरिकता संशोधन कानून का यह अर्थ कतई नहीं है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से गैर कानूनी रूप से भारत आए मुस्लिम आप्रवासियों को वापस भेजा जाएगा, बल्कि असलियत यह है कि नागरिकता कानून का किसी भी विदेशी को भारत से बाहर भेजने से कोई लेना देना नहीं है। किसी भी विदेशी नागरिक को देश से बाहर भेजने, चाहे वह किसी भी धर्म या देश का हो, की प्रक्रिया फॉरेनर्स एक्ट 1946 और पासपोर्ट एक्ट 1920 के तहत संचालित होती है। नागरिकता संशोधन कानून का यह अर्थ भी कतई नहीं है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के अलावा अन्य देशों में धार्मिक आधार पर भेदभाव का सामना कर रहे हिंदू भी नागरिकता कानून के अंतर्गत भारत की नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं, बल्कि उन्हें हमारे देश की नागरिकता लेने के लिए सामान्य प्रक्रिया से गुजरना होगा। इसके लिए उन्हें या तो पंजीकरण कराना होगा अथवा नागरिकता हासिल करने के लिए आवश्यक समय भारत में गुजारना होगा।
नागरिकता कानून होने के बाद भी द सिटीजनशिप एक्ट 1955 के तहत उन्हें कोई प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। भारतीय मुस्लिम सहित देश के किसी भी धर्म के नागरिक पर यह कानून किसी भी तरह से लागू नहीं होगा। हमारे देश में सभी भारतीय नागरिकों को मूलाधिकार मिला हुआ है, जिसकी गारंटी भारतीय संविधान ने दी है। नागरिकता संशोधन कानून को लेकर यह बात पूरी तरह से झूठी है कि इस कानून के बाद एनआरसी या नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप आएगा और मुस्लिमों को छोड़कर सभी प्रवासियों को नागरिकता मिल जाएगी और मुसलमानों को हिरासत शिविरों में भेज दिया जाएगा। जबकि हकीकत यह है कि नागरिकता संशोधन कानून का एनआरसी से कोई लेना देना नहीं है। एनआरसी का कानूनी प्रावधान दिसंबर 2004 से नागरिकता कानून 1955 का हिस्सा है। इसके अलावा इन कानूनी प्रावधानों को संचालित करने के लिए विशेष वैधानिक नियम भी बनाए गए हैं। नागरिकता संशोधन कानून ने इसे किसी भी तरह से नहीं बदला है। नागरिकता संशोधन कानून का यह मतलब निकाला जा रहा है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के मुसलमानों को कभी भारतीय नागरिकता नहीं मिल सकती, जबकि हकीकत यह है कि इन तीनों और अन्य सभी देशों के मुसलमान हमेशा भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन कर सकते हैं, यदि वो इसके पात्र हैं। नागरिकता संशोधन कानून ने किसी भी देश के किसी भी विदेशी को भारत की नागरिकता लेने से नहीं रोका है। पिछले छह वर्षों के दौरान लगभग 2830 पाकिस्तानी नागरिकों, 912 अफगानी नागरिकों और एक सौ बहत्तर बांग्लादेशी नागरिकों को भारतीय नागरिकता दी गई है।